आज हम बनाने वाले हैं झटपट मिर्च का चटपटा achar, जिसे हम सालों स्टोर करके रख सकते हैं और वो भी बिना तेल के, सिर्फ एक चम्मच तेल से और बचे हुए मसालों से। achar के बचे हुए मसालों से ही हम ये मसा achar की रेसिपी बनाने जा रहे हैं। Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Sadhna Ajay kitchen पर। आज मैं लेकर आई हूँ इंस्टेंट हरी मिर्च achar रेसिपी, जिसको हम सालों तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये ख़राब नहीं होगा और इसका स्वाद तो भूलने लायक है ही नहीं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम हरी मिर्च ली है, जिनको अच्छे से नमक डालकर पानी में अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है, पानी बिल्कुल सुखा लिया है। अब यहाँ पर हम इनको काट लेंगे। अक्सर मिर्च का achar भरकर बनाया जाता है, लेकिन मैं यहाँ पर तीखा achar बना रही हूँ, वो भी बिना भरे बिना मसालों। मैंने अच्छे से काट लिया है सभी मिर्च को। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मिर्च का आप सभी के घर में थोड़ा बहुत मसाला बचा हुआ रहता है अक्सर achar का, और हम सोचते रहते हैं कि क्या बनाएं कि, इसीलिए मैं ये रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। और हम सभी के घर में achar का मसाला अक्सर बचा रहता है। तो आइए शुरू करते हैं नेक्स्ट स्टेप। इसे बनाने के लिए यहाँ पर एक पैन लेंगे। पैन को फ्लेम पर गर्म होने के लिए रखेंगे। यहाँ पर पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। तब इसमें हम दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद अच्छे से चेक कर लेंगे कि तेल गर्म होया है या नहीं। तेल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें अपनी हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च को अच्छे से ऐड कर लेंगे सभी हरी मिर्च को। फिर यहाँ पर अच्छे से चलाएंगे। मैं यहाँ पर तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हरी मिर्च को चलाते रहना है, बिल्कुल भी बिना रुके। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि दो मिनट के बाद यहाँ पर मिर्च का जो कलर है वो हल्का हल्का चेंज होना शुरू हो चुका है, लेकिन यहाँ पर रुकना नहीं है, पूरे चार मिनट तक हमें इसे पकाना है। ये रेसिपी दस मिनट में बनकर रेडी हो जाती है और सालों तक चलती है। इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अगर दाल के साथ आपने कोई सब्ज़ी नहीं बनाई है और कुछ चटपटा खाने का मन है तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। तो इस तरीके से यहाँ पर हमारे चार मिनट हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर एक चम्मच सौंफ ऐड कर रही हूँ। साथ ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच राई। उसके बाद यहाँ पर जाएगा एक चम्मच कुटा हुआ धनिया पाउडर।
फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएं। और मेरी वीडियो दोपहर को बारह से एक के बीच में आ जाती हैं, तो प्लीज़ चैनल पर विजिट करें, मेरे वीडियोस देखें। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर। सभी बेसिक मसालों को डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे, दो मिनट तक इसको पकाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो मसाले हैं मिर्च के साथ अच्छे से मिल चुके हैं। सभी मसाले अच्छे से मिल जाने के बाद हम अपना बचा हुआ achar का मसाला ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने बचा हुआ achar का मसाला ऐड कर दिया है, ये देखिए, और अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप भी देख पा रहे हैं कि जो फ्लेवर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच काला नमक ऐड कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर काला नमक डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर जाएगा हमारा एक चम्मच वाइट विनेगर, जिससे कि हमारा achar ख़राब नहीं होगा। तो ये हमारा achar बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसको वापस से डब्बे में ट्रांसफ़र कर लेंगे, जो मसाले का डब्बा था achar के। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी इंस्टेंट achar की रेसिपी। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएं और मेरे तरीके से ये रेसिपी एक बार ज़रूर बनाकर देखें। उम्मीद है आप सभी परफेक्ट बनकर रेडी हो जाएगी। तो समय।